स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। यशस्वी लघु उद्योजक। मनुष्य को अपने जीवन में जब कभी अनायास ही किसी कठिन समस्या से जूझना पड़ता है तो अचानक ही उसके परिवार पर उसका परिणाम होता ही है। परंतु जब परिवार का भरण पोषण ही होने में दिक्कत आ जाती है तो उस परिवार को चलाने वालों पर भी विविध तरह के मानसिक परिणाम होते हैं। उनके साथ जीवन यापन करने वालों में एक तो विफलता आ जाती है, नहीं तो वे तनाव से ग्रस्त होकर असहायता महसूस करते हैं। ऐसे समय अगर उन्हें सही राह दिखाई जाए तो उनका स्वाभिमान जागरूक होकर वे तरक्की की ओर अपना कदम बढ़ा देते हैं। कहते हैं, पेट की आग किसी को भी निष्क्रिय नहीं रहने देती। ऐसे में क्रियाशील बने व्यक्ति के हौसले अगर ऊंचे हो तो वे प्रादान दर प्रादान ऊंचाई की राह पर अग्रसर हो जाते हैं। इस प्रक्रिया में उनकी शिक्षा का स्तर बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता। अगर वह व्यक्ति अशिक्षित हो या अर्धशिक्षित भी हो तो अपने आसपास के परिसर में रहने वालों की सही जरूरत समझने की काबिलियत हासिल कर लेता है और यह भी समझ लेता है कि जो चीजें वहां उपलब्ध करवा दी जाए तो उसे खरीदने वाले अपने आप ही नहीं रहेंगे। इससे आमदनी तो होगी ही, लेकिन वह व्यवसाय दिन ब दिन फलितन ही होता रहेगा। ऐसे ही एक यशस्वी जीवन गाथा को परिचय हमें श्री Vasant Lohar के अनुभव से प्राप्त होने वाला है। अपने जीवन में यौवनावस्था में ही जिसे दृष्टिबाधिता का सामना करना पड़ा तो उन्होंने काउंसलर के मार्गदर्शन से प्रेरित होकर स्वयंपूर्णता हासिल कर ली और वह बन गया यशस्वी लघु उद्योजक। कल्याण शहर के एक गरीब बस्ती में एक अंध युवा है। ऐसी जानकारी मुझे जब अपने मित्र से मिली तो मैं उस युवक से मिलने गया। Vasant Lohar नामक इस युवक की शादी हो चुकी थी और गृहस्थी में दो बालक भी आ चुके थे। वसंत की पत्नी आठवीं कक्षा तक पढ़ी थी। वसंत नौवीं कक्षा पढ़ा था और वे दोनों लोहार जाति से थे। अर्धशिक्षित होने की वजह से उन्हें नौकरी नहीं मिली। उनके घर से कुछ अहाते पर सब्जी मंडी थी। शादी के बाद दोनों पति पत्नी सब्जी बेचने का काम कर रहे थे। उनकी आमदनी से जैसे तैसे घर की जरूरतें मुश्किल से पूरी होती थी। 26 वर्ष आयु प्राप्त कर रेटिना पिगमेंटोसा नामक कुष्ठियानी बीमारी से वसंत की आंखों की रोशनी खत्म होने की कगार पर पहुंच गई। अब वह सब्जी मंडी में सब्जी नहीं बेच सकता था। पत्नी की कमाई का हिस्सा तो घर चलाने में ही खर्च हो जाता।
इलाज का खर्चा कर्ज बनकर रह गया। जब मैं वसंत की कहानी सुनकर वसंत का आत्मविश्वास और हौसला जगाने के लिए समुपदेशन दे रहा था, तब मेरी बातें सुन उसकी पत्नी ने भी वसंत को मेरी सलाह मानने पर राजी करवाया। सबसे पहले मैंने वसंत के हाथ में सफेद छड़ी थमा दी और स्वतंत्र रूप से चलना फिरना सीखा दिया। उस समय मुंबई में एक दाता दृष्टिबाधितों को थोक रूप से दो सौ रुपये कीमत का कटलरी सामान व्यवसाय करने के लिए दे रहे थे। वसंत ने यह सामान लेकर अपना स्वतंत्र व्यवसाय शुरू किया। जब इंडिया द्वारा पाँच सौ रुपये आर्थिक मदद ठोस भाव से बरसाती चप्पलें खरीदने के लिए दी गई। अब पति पत्नी ने रास्ते के किनारे अपना व्यवसाय चलाकर अच्छी खासी कमाई शुरू की। मेरे सुझाव के अनुसार वसंत ने जुलाई माह के आखिर में ठोस भाव से भारत के झंडे खरीद लिए, जिन्हें तेरह, चौदह, पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिन के अवसर पर बेचकर बहुत अच्छी कमाई होती है। यह कमाई आने के बाद सितंबर माह में हिंदुओं के उत्सव शुरू हो जाते हैं। इन उत्सवों के दौरान रास्तों पर अच्छी भीड़ जमा होती है। इस अवसर का लाभ उठाकर इंडिया ने वसंत को रियायती दर में वजन यंत्र उपलब्ध करवा दिया, तो वजन यंत्र से भी अच्छी कमाई होने लगी। मुसीबतें तो आती ही रहती है, वे एक के बाद एक आती ही रहेगी, यह सब लोगों की धारणा होती है। इस धारणा के अनुसार बरसात के दिनों में अचानक आए हुए आंधी तूफान से वसंत के घर पर बाजू वाला पेड़ उखड़कर गिर गया और पूरी छत ढह गई। इस आपदा में भी इंडिया ने वसंत को आर्थिक सहायता उपलब्ध करवा कर छत को दुरुस्त करवा दिया। अब वसंत के बच्चों की पढ़ाई के लिए स्कूली साहित्य तथा आर्थिक मदद भी मिलने लगी थी। वसंत का परिवार अब कायम स्वरूपी व्यवसाय ढूंढने में जुट गया था। उस दौरान इंडिया ने एक दाता एजेंसी की तरफ से दृष्टिबाधितों के लिए एक चौथाई कीमत पर व्यवसाय के लिए मशीनें दी जा रही थी। उस प्रकल्प के अंतर्गत वसंत ने सेवई नूडल्स बनाने वाली मशीन एक चौथाई कीमत पर ले ली। वसंत की पत्नी मेहनती होने के साथ साथ होशियार भी है। उसने अपने सगे संबंधियों से नूडल्स बनाने वाली कंपनी की कारीगर से सही तकनीक सीख ली। अब वर्ष के आठ महीनों में वसंत का सेवई और नूडल्स बनाकर बेचने का कारोबार दिन ब दिन अच्छा विकसित हो गया। लेकिन जिनके अंदर आगे बढ़ते रहने का हौसला तथा जज्बा जागरूक हो जाता है, वह उसे सीढ़ी दर सीढ़ी प्रगति की राह पर आगे बढ़ते रहने को प्रेरित ही करता रहता है।
इंडिया के दूसरे प्रकल्प द्वारा वसंत ने रियायती दर पर पापड़ बनाने की मशीनें खरीदकर अपने ही घर में लगवा दी। अब वसंत का व्यवसाय बहुत अच्छा रूप ले चुका था। यह सब करने के साथ साथ वसंत ने मेल एक्सप्रेस गाड़ियों में घूम घूम कर कटलरी सामान बेचने का व्यवसाय जारी ही रखा है। उसका कहना है कि मेरे व्यवसाय की आमदनी से मेरा खुद का खर्चा निकल जाता है और घर में शुरू किए हुए व्यवसायों से घर खर्च भी आसानी से निकल जाता है। मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती और मेहनत कर कर ही सुस्थिति में पहुंचा। वसंत का परिवार बरसाती मौसम में अपना व्यवसाय चलने में कमजोर पड़ जाता था। इससे पार पाने के लिए वसंत ने आटा पीसने की चक्की खरीद ली। इस व्यवसाय से साल भर आमदनी शुरू रहने लगी। पापड़ और नूडल्स बनाने में कच्चा माल लगता है। वह कच्चा माल थोक भाव से खरीदकर वसंत अपने घर लाकर रखता है। आने वाले ग्राहक अपनी जरूरत के अनुसार वसंत से बिक्री दर से खरीद लेता है। उससे भी वसंत की आमदनी में मुनाफा होता रहता है। अपने और पत्नी के मेहनत के बल पर वसंत के अर्धशिक्षित परिवार द्वारा स्वावलंबन अर्जित कर दिव्यांगों के समक्ष एक रोल मॉडल होने का उदाहरण पेश कर दिया है। अब धीरे धीरे वसंत के बच्चे पढ़ लिखकर इस व्यवसाय को बढ़ाने में हाथ बटा रहे हैं, जिससे भविष्यकाल में वसंत के इस कॉटेज इंडस्ट्री का रूपांतरण और बड़े व्यवसाय में जरूर हो जाएगा। वसंत ने अपने जीवन में आर्थिक पुनर्वसन प्राप्त करने के लिए अलग अलग व्यवसाय चुनकर और हर चुनौती को स्वीकार कर यशस्वी होने की राह पर मजबूती के साथ अपने कदमों के निशान बना दिए हैं। इसी कहानी से हम दृष्टिबाधित एक सीख जरूर ले सकते हैं कि हम सभी को कोई भी नौकरी या व्यवसाय नहीं दे सकता है। सरकार के लिए भी यह नामुमकिन है। इसलिए हम हमारे विभाग के रहिवासियों की सही जरूरतें निरीक्षणों द्वारा समझकर तथा अध्ययन कर अपना स्वयं का उद्योग शुरू कर सकते हैं। सरकार हमें जरूर इसके लिए मदद उपलब्ध करवा रही है, जैसे कि पंचायत समिति, नगरपालिका तथा महानगरपालिका से अपने बजट का पाँच परसेंट निधि अपंगों को सहायता करवाने के लिए निर्धारित रखा है। इससे हम अपनी ज़रूरत की मशीनें खरीद सकते हैं, जैसे कि आटा पीसने की चक्की, पापड़ मेकर, सिलाई और एम्ब्रॉयडरी मशीन, पॉपकॉर्न मेकर, मिर्ची मसाला कांडप यंत्र, जेरोक्स मशीन, लैमिनेटिंग मशीन, चमड़ा कटिंग मशीन, चमड़ा सिलाई यंत्र, पेप्सी कोला पैकिंग मशीन आदि। जिले के समाज कल्याण कार्यालय द्वारा बीज भांडवल योजना, लायन, रोटरी, जायंट जैसे सेवाभावी गुटों से मिलने वाली मदद या खाजगी संस्थाओं से मिलने वाली मदद।
हमें जरूरत है स्वयं प्रेरित होकर हमारी अपनी खुद की तरक्की करने की राह खुद कर उसे योजना पूर्वक अमल में लाना चाहिए। कहते हैं ना, शमा भी हवा में रोशन हो सकती है, कश्ती तूफानों से निकल साहिल से जुड़ सकती है। आज जो छोटी टहनी है, कल लंबी पतवार बन सकती है। बस तू एक बार मेहनत कर ले मेरे दोस्त, तेरी भी किस्मत बदल सकती है। कौन कहता है आसमां में छेद नहीं हो सकता। एक पत्थर तबीयत से उछालो तो यारो। मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, वह परिवार को स्थिरता और संतुष्टि तथा दृढ़ता प्रदान करता है। वसंत के यशस्वी होने का असली राज यह है कि उसने अपनी निरीक्षण क्षमता को एकाग्र कर वह जिस विभाग में रहता है उस विभाग के रहिवासियों की असली जरूरत समझने में लगा दी। उस विभाग में आर्थिक स्थिति के निम्न स्तर पर रहने वाले रहिवासियों को जो सेवैया, पापड़, आटा हमेशा दुकान से खरीदना महंगा पड़ रहा था, वहीं अगर वे अपने ही घर में बन के रखे तो कम खर्चे में गुजारा हो सकता है। ये ही तत्व अगर हम कोई भी व्यवसाय शुरू करने के समय अमल में लाकर सही ढंग से निरीक्षण कर अगर हम हमारे यशस्वी उद्योग की योजना बनाकर उसे कार्यान्वित करें तो आपका उद्योग जरूर यशस्वी होगा। ये ही दूरदृष्टि से बन गया हमारा वसंत यशस्वी लघु उद्योजक। दुनिया में कई ऐसे इंसान होते हैं जो ना ही अपनी हाथों की रेखाएं और उनका खेल समझकर उसमें उलझते रहते हैं, ना ही अपने जीवन में नसीब तथा तकदीर से बने हुए संयोग को ज्यादा महत्व देते हैं। उनकी लगन तो अपने मेहनत पर ही लगी रहती है। हाँ, यह तो जरूर है कि जिसके पेट में आग लगी होती है और जिसका गुजारा कमाई किए बगैर हो ही नहीं सकता है, वे अपने हाथ आए हुए हर एक मौके का फायदा उठाकर जी जान से कमाई करने में लग जाते हैं। सामने वाले व्यक्ति ने जो भरोसा उनको दिया है, उस भरोसे के बलबूते पर वे अपनी सारी मेहनत करने में जुट जाते हैं। वे ऐसा कभी नहीं सोचते कि मैं रास्ते के बगल में या फुटपाथ पर व्यवसाय करूं तो मेरे सम्मान को ठेस पहुंच जाएगी। अगर मैं ट्रेन में कटलरी सामान बेचने वाले फेरीवाले का व्यवसाय करूं तो लोग मुझे आम निचले दर्जे का फेरीवाला समझ लेंगे। हमारा धर्म है ईमानदारी से पैसे कमाना। तो यह करते करते दुनिया के बारे में हमें सोचना ही नहीं चाहिए क्यों हम अपने से धनवान या अच्छी तरीके से स्थापित लोगों की तरफ देखकर दुखी होते हुए अपने आंसू बहाए। अरे आज जो रोजी रोटी हमें मिल रही है वही हमारे लिए भगवान के आशीर्वाद रूप में काफी है। हमारे पसीने की कमाई से हम हमारा जीवन यापन करते हैं, यही हमारे लिए सबसे बड़ा सम्मान है।
इस राह पर चलते हुए अगर दुनिया वाले उल्टा सीधा बोलने लगे तो हम वही कहावत को दोहराते रहेंगे, हाथी चला बाजार कुत्ते भोंकते हजार। इसी का फल है हमारा आज स्थापित कुलस्वामिनी गृह उद्योग, जिसके द्वारा हम दुनिया की दिन ब दिन की ज़रूरतों को पूरी करते हुए अपने साथ साथ उनका भी कष्ट दूर कर उनके लिए मददगार के रूप में बने हुए हैं। मेहनत हमारा जीवन, मेहनत हमारा नारा, मेहनत से जगमगालो तकदीर का सितारा। इसी के बलबूते पर आज मेरे दो सुपुत्र अच्छी खासी पढ़ाई प्राप्त कर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट बन रहे हैं, जो पढ़ाई कभी हमारे नसीब में ही नहीं थी। हम कभी पिछड़े हुए लोहार जाति में जन्मे जहां पढ़ाई को महत्व ही नहीं दिया जाता था, ना ही हमारी आर्थिक स्थिति अच्छी खासी पढ़ाई करने में अनुकूल थी, ना ही यह सोच हम सब जमात वालों में होती थी। अब हम आगे बढ़े हैं और बढ़ते ही जाएंगे। जिस तरह चंचल मदमस्त पवन आगे की ओर ही बहते रहता है और हर दम नई नई मंजिलें हासिल करते रहता है, वैसे ही हमारी तकदीर प्रगति की ओर हमें ले जाते हुए हमें विकास की पथ पर अग्रसर होते रहने वाला जीवन यात्री न मान ले। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.